हेलो एवरबन गुड मॉर्निंग हाजी अपन बात कर रहे थे फोकल्ट पैंडूलम गिया ना तो वो अपना कम्प्लीट नहीं हुआ था लास्ट अपने इक्वेशन निकाली थी साइध कुछ ऐसे कि कि एफ सी वेक्टर एक्वल टू एम ओमेका साइन लेंडा आइकप डैस एसे कुछ निकाला था अच्छा जी वी डेस भी था इसके साथ यह लो छोटा सा दिखा दिया ना बात कर रहे थे अपन अपने फोकोल लगी ठीके उसके अंदर अपने लास्ट में यह रिजल्ट निकालके छोड़ दिया था ना और हां आपकी इस चेप्टर के बाद ही यूरिट खतम नहीं होती उसके बाद एक चेप्टर हो और है कंजर्वेशन अपने यह वाले एक्वेशन निकालके वहें फेनिस करती थी कलास को आज अपन इससे आगे स्टाट कर रहे हैं यह एक्वेशन क्या प्रदर्शित करती है यह एक्वेशन क्या डीनोट करती है कि कोरोलियस फोर्स से मिल कर एंगुलर मोमेंटम और लीनियर वेलोसिटी बने परपेंडिकुलर्टु प्लेन अर्थ डाइरेक्शन में कार्य करे रहा है ठीक है जी अता है उत्री गोलार्द में फोको लोलक क्या अता है नौर्थ हेमिस्पेर में जो फैकल पेंडूलम है वो वेस्ट से इस्ट की और घुनन करेगा ठीक है अर्थार्थ दक्षणावर्थ करेगा और दक्षणी गोलार्थ में वामावर्थ दिशा में घुनन गती करेगा ठीक है यह अपने कल उस दिन सौल कर लिया था अब आपन बात करते हैं टाइम पीरियड ओ फैकल पैंडूलम की ठीक है नेक्स शेडिंग क्या होगी अपनी टाइम पीरियड ओ फैकल ओमेका साइन लेमडा ठीक है बात किसकी कर रहे हैं अपन फैकल पैंडूलम के टाइम पीरियड की ठीक है उसके लिए अपने क्या कर दिया टाइम को किसे रिपर्जेंट कर दिया टूपाई अपन ओमेका साइन लेमडा अब भाई आथ लोग जानते हो जब आपनने पीछे जी लेमडा के वेलिव निकाले थी कहने का मतलब प्रत्वी के साप एक्स घुनन गती आप लोगों को पढ़ाया था वहाँ पे अपने एक चीज मानी थी स्टार्टिंग में अगर आपको याद हो ओमेका जो है वो प्रत्वी का कोडिया वेग है ठीक है तो उसको अपने वहाँ पे ओमेका एकवल कुछ हैशे लिखा होगा क्या लिखा होगा 2 पाई 24 रेडियन पर आउर ठीक है ये लिखा था लिखा था पीछे वाली क्लास में सुन लेना कि क्या था रही है ठीक है सेम तो सेम वह वाली चीज जो ठाके मैंने यहां पर रखे कुछ भी नहीं किया है यह मानों कि यह कितना होता है ओमेका का वेल्यू होती है अब प्रत्वी इतना चक्कर लगाती है ठीक्षे चक्कर लगाने में प्रत्वी को इतना समय लगता है कितना 2 पाई आपोण 24 रेडियन पर हावर अब क्या करतोगे एक्वेशन वन भी आ गई और एक्वेशन टू भी आ गई हैडिंग क्या कर रहे हैं अपन टाइम पीरियड और फेकल्ड पैंडूलम फोको लोलक का आवर्तकाल निकाल रहे हैं उसके लिए अपने स्टार्टिंग में फोमुला क्या रखा टी इक्वल 2 पाई अपोन ओमेगा स तो क्या आजाएगा 24 अपोन साइन लैμडा अ हावार शिके यह अपना कितना गया यह क्या आए फोको लोलक का आवर्तकाल फोको लोलक क क्या करेंगे LET angular velocity omega' क्या करेंगे LET माना कोण ये संभी कितना हो जाएगा सुरी कोण ये बेक कितना हो जाएगा omega' झैस और किसका focal pendulum का ध्यान से सुनना LET angular velocity omega' mesure to फेकल पेंडूलम तो ओमेका डेस इक्वल कितना आ जाएगा अले भाई यह ओमेका डेस क्या है यहां पर कोण यह संभेग है जिसको अपने किसी रिपरजेंट कर दिया ओमेका डेस से तो अब आप लोग जानते हूं क्या होता है तू पाई अपॉन आवर्थकाल है तू पाई आप लोगों को पता है आवर्थकाल आपने उपर निकाल रखा है तो बस वेल्यू ही पुट करनी है कितना आ जाएगा यह 24 अपॉन शाइन लेम्डा तू से तू चला जाएगा कितना आया 12 आया ठीक है तो यह कितना हो जाएगा आपका देखो अमेका डेस इक्वब पाई अपॉन ट्वट सहीन लेम्डा बहु ख्लियर है किया यहां तख है ठीक है चुंकि पाई एक्वल कितना होता है 180 डिगरी होता है पता है नर चीक है तो क्या कर दोगे पाई की जीके वेलीव पुट कर दो 180 degree upon 12 sin lambda इसको सोल करोगे तब क्या आ जाएगा आप लोगों के पास 15 sin lambda degree पर हावर कहने का मतलब यह तो क्या है अपने पास फूको लोना का आवरतकाल और यह क्या है अपने पास स्फूको लोना का कौन यह है समवेग क्लियर है यहाँ अब अपन कंडिशन यूज करते हैं इसके अंदर कितनी पोलर अक्सिस पर अगर लेमडा इक्वल 90 डिग्री है तो ओमेका डैस इक्वल कितना आ जाएगा यहाँ पे 15 sin 90 तो कितनी वेली होती है तो ओमेका डैस इक्वल क इतना आ जाएगा 15 डिग्री पर हावार किसके ऊपर पोलर अक्सिस पर ठीक है जी ओके अब यह यहाँ पर अपना चैप्टर भी फिनिश होता है और अपना इसका टोपिक भी फिनिश होता है ठीक है अब अपन नेक्स्ट हैडिंग लिखने जा रहे है लोरेंज इक्वेशन देखो यह आपके स्लेबस में नहीं है क्या लोरेंज ट्रांश्फॉर्मेशन जो है वो आप लोगों को स्लेबस में नहीं है पर यह 2018 के बाद आप लोगों के स्लेबस से हट गया था उसके बाद यह दो बार आज चुका है तो इसलिए अपन कोई रिस्क नहीं देने जाते हैं इसलिए अपने इस टोपिक को करवा रहे हैं है है हेडिंग हो जाएगी अपनी क्या लोरेंज ट्रांश्फॉर्मेशन एक्वेशन क्लेर है जी यह लोजी वह ही अपन दो फ्रेम ले लेते हैं ठीक है पहले तो देखते कि लोरेंज ट्रांश्फॉर्मेशन एक्वेशन कहते किसको है किसी एक निर्देश चंत्र किसी एक बिंदू के निर्देशांग ग्यात हो कोई एक फ्रेम ओफ रेफरेंस से ले लो उसके कोडिनेट अपने को पता हो और उसी बिंदू के निर्देशांग और उसी पॉइंट के कोडिनेट किसी दूसरे फ्रेम ओफ रेफरेंस में ग्यात किये गए हो तो उन कोडिनेट्स में जो रिलेशन स्तापित होगा उसको आप क्या कहोगे लोरेंज टार्श फॉर्मिशन एक्वेशन कहेंगे ठीक है अपन बात कर लेते हैं कहने का मतलब यह कितने की बात बोल रहा है दो फ्रेम ओफ रेफरेंस की बात बोल रहा है ठीक है तो अपन क्या करेंगे दो फ्रेम ओफ रेफरेंस लेंगे सबसे पहले अपन एक की बात करते देखो को यह अपने को फ्रेम ओफ रेफ्रेंच ले लिया और यह अपने इसका कोई पॉसिशन वेक्टर यह फिर यहां पर अपने कोई क्या ले ले पॉइंट फी ले लियाँ यह क्या है एस है S का मतलब इस्तिर है ठीक है जी माना एक फ्रेम एस जो की क्या है स्तिर अवस्ता में है इसमें किसी बिंदू के निर्देशांग पी के कोडिनेट कितने हो जाएंगे आक्षवाई अपाई यहां ओके साप एक्स पी का स्तिती सदूस कितना है और वेक्टर इसके कोडिनेट क्ले अन्य तंत्रे लेते हैं वापान मानलो एक अन्य फ्रेम फ्रेशेंश लेड़ेंश यहां से लो भई कि देखो इसको अच्छे से बनाते हैं वार हटाओ इसको यहां से कि इसको थोड़ा सवरागे ले जाओ और यह क्या आपने पास आइस डेस अब आप लोगों को पता है पीछे अपने जितने भी फ्रेम ओफ रेफरेंस एस डेस लिए वो क्या करता है वी नियत वेक से क्या है गती सील है तो यह इसको भी क्या कर दोगे वी नियत वेक से यह क्या है गती सील है ठीक है अब यह यहां से अपने कोई पोइंट क्या ले लिया पी ले लिया ओके यहां से लेके यहां तक यानिकी फ्रेम s का position vector क्या हो जाएगा r vector इसी तरीके से इस वाले frame को मिला दो yellow ये origin point कितना हो जाएगा o dash q frame कौन सी की बात करना है s dash की तो o dash और p की बीच position vector कितना हो जाएगा r vector dash clear है यहाँ पे जैसे same to same इसकी theory बोली थी वेसे ही इसकी भी बोल देंगे तो इसके coordinates कितने हो जाएगे यहाँ पे यह किसके है frame s के है और यह coordinate किसके हो जाएगे x dash y dash z dash frame s dash के clear है भी यहाँ तक चलो जो अब क्या करते हैं यहाँ पे अपन माना o way o dash पर बिंदुवत प्रकास स्रोथ है ठीके यह अपने जो point लिए ना frame s का origin point और frame s dash का origin point इन दोनों के उपर अपन को एक प्रकास रख देते हैं क्या रख देंगे light का कोई स्रोथ रख देते हैं ठीके light instrument रख देते हैं देको उसको अपन ऐसे रही परजेंट करेंगे देखो जी यह लोजी ठीके 8 इसके ऊपर रख दो यह लो अपने क्या किया दो फ्रेम लिए s फैस एस ठीक है इसके origin point से p तक position vector कितना है r vector ऐसे ही अपने एक frame और लिया जो इस जस्ट इस s वाले के ऊपर ही लिया है ठीक है यह क्या कर रहा है वी नियत वेक से गती सील है clear है इसके origin point मतलब frame as days के origin point और point p के बीच जो distance होती उसको position vector कितना होता है r vector dash clear है अब दोनों के coordinates लिख दिये यहां पर ठीक है अब अपनने क्या किया है यहां पर में माना over orders इन दोनों बींदों के उपर दोनों के origin point पर अपन ने कोई प्रकाश रोत रख दिया है clear है कोई light instrument रख दिया है और इन दोनों की जो velocity होगी वो अपन क्या लेंगे same लेंगे याने की अगर इसकी velocity c है तो इसकी भी कितनी होगी c होगी clear है भाई यहां तक अगर इसकी velocity c ली है तो इसकी भी velocity कितनी लोगे c लोगे आगे बात करेंगे अपन इसकी क्यों ली है clear है भाई यहां तक है अब एक चीज़ों सुनना यहां पर o where o des si bindu p तक यह प्रिकास light जाने में लगा समय अब भाई क्या किया है आप लोगों ने माल लो यह आपके गर की कोई छत है clear है यहां पर आपने कोई बल्ब लगा दिया अरे गोल होता है बल्ब है यह लो बल्ब लगा दिया अब क्या किया है आप लोगों ने इसको घर की छत पे रख दिया और बल्ब जला दिया यह बल्ब क्या है इंस्टूमेंट रखा है तो इसकवाले की जो लाइट जाएंगे वो कहा जाएंगी point P पर और जो frame of reference एस्टेश की origin point पर जो light instrument रखा है उसकी light कौन से point पर जाएंगी point P के उपर है ठीक है light सुरोध तो दोनों origin point पर रखे हैं और दोनों की velocity कितनी हैं अपने पास सेम है पर एक चीज़ ओर देखो ये जो light यहां से यहां तक जाएगी ना उसको जाने में लगा समय कितना है frame S के लिए बात करें तो light जाने में लगा समय T और frame S की बात करें तो light जाने में लगा समय T clear है यहां तक ठीक है तो अब अपन सबसे पहले बात करते हैं O से P तक प्रकास को जाने में लगा समय देखो O से P तक प्रकास को जाने में लगा समय अभी अपने को पता नहीं है बस only अपने T किया है ठीक है अब अगर आप समय निकालते हो तो केसे निकालते हो दूरी अपन वेग formula यही होता है ठीक है तो O से P तक की बात कर रहे है और time कितना है अपने पास T है T equal formula क्या होता है दूरी अपन वेग equal type यही होता है तो T अपने पास है दूरी किस किस कौन से दूरी के बीच निकाल रहे हो ओ से लेके P तक तो यहाँ पर क्या लिख दोगे O P अब बात किस की कर रहे हो वेग की तो जाहिर सी बात है frame S के origin point पे प्रकास रोत क्या रखा था प्रकास रोत रखा था और उसके उपर अपने velocity कितनी ली थी C ली थी तो इसके नीचे कितना लिख दोगे C कहने का मतलब वेग वेग आएगा किसका यहाँ पे इसी के तो आएगा तो वेग कितना है यहाँ पर प्रकास का वेग C है light velocity कितनी है यहाँ पे C तो आपने लिख देटे इक्वल O P अपोन C अब एक चीज बताओ ध्यान से सुनना ध्यान से सुनना ध्यान से सुनना कोई दिक्कत नहीं अपने एक बार फिर से रिवाइज कर देते देखो इसको यह डाइग्राम समझ में आ गया अपने एक फ्रेम लिया S ओके उसको एक उसके लिए अपने कोई point लिया P clear है O से P तक यानिकी frame of reference S का position vector क्या होता है R vector position vector कब मिलता है अपनको O और P को मिलाते हैं तब मिलता है तो इसको अपनने क्या कर दिया R vector clear है ऐसे ही अपन क्या करते हैं फ्रेम S-DES की बात करते हैं पर फ्रेम S-DES आप पीछे से पढ़ते आएओ कि क्या होता है गती शील होता है कौन से वेक के साथ गती करता है V नियत वेक के साथ गती करता है clear है? अब देखो इसका वो position vector क्या हो जाएगा फ्रेम S-DES का R vector DES होगा clear है? अब यह point P है अगर frame of reference S की बात करो तो coordinate क्या लिख दोगे? आक्ष Y Z अगर frame S-DES की बात करो तो coordinate कितने लिख दोगे? पॉइंट P पर आक्ष DES, Y DES, Z DES clear है? यह अपने क्या थे? simple frames थे अब अपने क्या किया? कि frame S के origin point पे एक light instrument रख दिया ठीक है? इसकी velocity अपने कितनी दे दी? C आपको पता है कि light velocity कितनी होती है? लिए उन 12th class में बढ़ते आये होंगे C होती है अगर instrument light का रख आ है तो velocity भी तो light की लेंगे तो यहाँ पे क्या कर दिया? C लिख दिया ऐसे हैं अपने frame S देस के लिए के एक light instrument रखा इसका भी अपनी velocity कितनी रखी में ने यहाँ पे C रख दी कहने का मतलग दोनों instrument की light velocity क्या है? सेम है अब बन करेंगे O से P तक light जाने में कितना समय लगा? ठीक है अगर आप क्या निकाल रहे हो? समय की बात कर रहे हो तो उसको किसी रिपरजेंट कर दोगे? T से अब आपको पता है कि T निकालना है तो समय का T का formula क्या होता है? distance upon velocity होती है ठीक है T आप लोगों के पास है अब आप लोग ये भी देखो distance कहा से कहा तक निकाल रहे हो O से लेके P तक तो इसको P लिख दिया अब ये C क्या है यहाँ पे? ये प्रकास की velocity है light की velocity है जिसको अपन ने यहाँ पे लिख दिया ठीक है? अब एक चीज़ देखो अगर आप दो चीज़ों की भी distance निकालता हो मानो ये है ax2 यहाँ से लेके यहाँ तक ax2 है ठीक है अब अगर मैं आप से पूछो मालो कि इसकी distance बताओ मेरे कोई भी कोई भी बिंदू है मालो अब मैं क्या करनी देखो यहाँ पर पॉइंट पी के कोईडिनेट के ax2, y, z अगर अपन distance निकालता है तो कैसे निकालोगे? 0 sorry o minus x distance दो चीज़ों की भी distance निकालते हो distance निकालते है तो minus करके निकालते हो तो क्या आपन इसको ऐसे लिख सकते है हर एक छोटी-छोटी चीज़ी बताने लाइक नहीं होती है देखो op के उपर बस यह चीज़ याद रखना कि यहाँ पर कोईडिनेट कितने लिए है ax, y, z ओके? तो कैसे लिख दोगे आप लोग इसको? 0 minus ax square plus 0 minus sorry o minus y square plus o minus z square upon वे कितना है आप लोगों के पास? c है, है ना? ठीक है अब क्या कर दोगे? इसको इसे लिख दोगे? ax square plus y square plus z square plus c square और t square लिख सकते हो भई? बिल्कुल लिख सकते हैं अब क्या कर दोगे? ax square plus y square plus z square इसको इस साइड लेओ minus c square t square equal 0 इसको नमबर दे दो y clear है? जैसे आप लोगोंने o से p तक प्रकास को जाने में लगा समय निकाला है वेसे ही आप लोग o dash से p तक जाने में लगा समय निकाला है मैं डिरेक लिख रहे हूं समाज जाना o dash p से जाने में लगा समय कितना होगा? t dash तो t dash equal कितना हो जाएगा? o dash p upon c ठीक है? तो इसको कैसे लिख दोगी? दोगी देख़ो आप लोग ax dash square plus y dash square plus z dash square minus c square t dash square equal 0 इसको अपने equation number दे दिया 2 समझे? clear है यहाँ तक सब को चलो अब अपन क्या कर देंगे? यहाँ बिंदू P दोनों तंत्रों में समाल है यह जो point P है यह दोनों frame में क्या है? same है इसलिए समेकन एक बार 2 में कोई ना कोई relation तो होना ही चाहिए अरे भाई जब frame दोनों frame के point P क्या है? same है तो इन दोनों के जो अपने यह equation निकाले इन दोनों के बीच में तो कुछ relation होना चाहिए बिल्कुल होना चाहिए अब इसके लिए अपन क्या करेंगे? और relation कैसे निकालेंगे? यह वाली जो equation है मतलब यह वाली equation इस equation के बराबर होनी चाहिए अगर दोनों के point P same है तो यह जो दोनों equation आई है मतलब यह जो equation आई equation 2 यह इस equation 1 के क्या होनी चाहिए equal होने चाहिए या इसके same होनी चाहिए ठीक है? अब इसको अपन same prove करने के लिए क्या करेंगे? कोई ना कोई तो equation लेनी होगी अपने को कोई ना कोई equation तो इस equation में रखनी पड़ेगी जिससे कि अपन ये वाली equation प्रूव कर सके ठीक है, देखते हैं कि कौन सी होती है अपने पीछे Galilean transformation equation पड़ी थी तो वो वाली equation अपन यहाँ पे लिखेंगे इसके अंदर पूट करके देखेंगे ये इससे मेच करती है या नहीं करती है ठीक है, करेंगे देखो अभी अपन किससे करोगे इसको? Galilean transformation equation से तो चलो आजो, लेते हैं अपन बस कुछ नहीं करना है result यही निकालना है last में कि ये वाली equation आने चाहिए कैसे भी आए और इस equation के लिए आपन देखो ये derivation करेंगे देखते जाना कितने number last equation आती है और कितना बड़ा इसका derivation है ठीक है जी? आज आओ हाँ जी from Galilean transformation equation हाँ जी Galilean transformation equation ax dash equal ax minus vt y dash equal y होता है z dash equal z होता है ठीक है? और वहाँ पर ये भी है कि t dash equal क्या होता है? t होता है equation दो अपने पास है इसको equation number बोल्दो 3 इसको बोल्दो 4 इसको बोल्दो 5 और इसको बोल्दो 6 clear है जी? ठीक है अब अपन क्या कर देंगे? ये जो equation है ये इसके अंदर पूट करके देखेंगे कि ये इससे match कर रही है या नहीं कर रही है ठीक है? तो चलो आजाओ अपन क्या कर रहे है? ये दि कोई frame ax direction में गती करता है तब ही अपन ये क्या करते है? galion and transformation equation लिखते है ठीक है? क्या बोला मैंने? ये दि कोई frame ax direction में ही गती कर रहा है ये फिर ax direction में ही गती करता है तब अपन क्या लेते? आपको पता है कि पीछे जो अपने दो फ्रेम लिए थी वो भी क्या कर रहे थे आक्ष डाइरेक्शन में मोशन कर रहे थे कर रहे थे इसलिए अपने यह क्या लिए यहां पर गेलिया ट्राश्फरमेशन एक्वेशन लिए है अब एक्वेशन 3,4,5,6 पुट कर दो एक्वेशन 2 के अंदर देखो पुट करता है देखते क्या आता है आक्ष डेश वेलू रखदो आक्ष माइनस वी टी का स्क्वेर प्लैस वाइडेश इक्वेल क्या है यहां पर य तो लिख दो बाइश स्क्वेर जैडेश इक्वेल भी क्या है जैडेश स्क्वेर माइनस सी स्क्वेर यहां पर क्या जाएगा टेश स्क्वेर इक्वेल जीरो ओ कोई दिक्कत नहां तो देखो आप इसको open करदो आ माइनस बिके ओल स्कॉय के फोगुले से आक्ष square ब्लेस है वी स्कॉयर टी स्कॉयर माइनस टू आक्रवीडिटी ब्लेस अश्क ब्लेस जड़ स्कॉयर माइनस स्कॉयर फिर्फ रिक्पाल जीरो ओके जी kung यहां तक तो अब क्या करोगे आप लोग यहां से आक्षी स्क्वाइर इन सबको एकसाइट रख लो आक्षी स्क्वाइर और यह स्क्वार प्लास जैड़ स्क्वार माइनस c स्क्वार T square ठीक है plus कौन कौन सी चीज़े आ गई X square Y square Z square minus C square T square अब बचा कौन सा आप लोगों के पास ये वाले बचे न तो लिख दो इनको V square T square minus 2 X V T equal में 0 हाँ जी अच्छा जी वो equation लेके ही आने पड़ेगी अपने को equation 1 क्या थी X square plus Y square plus Z square minus C square T square equal 0 अपने को करना क्या था ये Galilion transformation equation अपने यहाँ पे ली क्यों थी, put क्यों की थी क्योंकि इसको इसके equal में करना था या फिर ये जो value है इसको इसकी value के बराबर करना था ठीक है, अब यहाँ पे देखो value क्या बराबर होई ना, जी ना यहाँ पे तो बराबर नहीं होई तो अब एक चीज़ देखो ये वाली value और ये वाली value same है है, पर ये वाली value same है नहीं है तो आप लोग क्या कह दोगे यहाँ पे कि equation 1, 2 के comparison से हमें ग्यात होता है क्या equation 1 and 7 के comparison से हमें प्राब्त होता है कि equation 7 में V square T square minus 2 ax Vt एक अतिरिक्त पद है अता हम कह सकते हैं कि Galilean transformation equation एसे frame में कार्याइ नहीं करता है ठीक है Galilean transformation एसे frame के अंदर कार्याइ नहीं करेगा clear है जी यहाँ तक चलो ये तो अपने प्रूव कर दिया है कि Galilean transformation equation जो है वो यहाँ पर तो कार्याइ नहीं करेगी तो अब क्या करें मैं अब इसको कैसे सोल करोगे भाई आप लोग देखो हाँ जी अब जो अपन equation लेंगे न वो ही equation कहलाएगी अपनी low range transformation equation क्या करेंगे equation 1 और 2 की comparison से तो अपने को ग्यात नहीं हुआ यहीं ग्यात हुआ कि equation 7 के अंदर V square T square minus C square T square जो है वो एक अतिरिक्त पद है कहने का मतलब इसके अंदर Galilean transformation equation का रहा है नहीं करती है अब जो equation लेंगे अपन इस प्रूव करने के लिए equation 1 को तो वो equation अपनी कहलाएगी क्या Galilean transformation है equation ठीक है जी अब क्या करेंगे आप लोग माना Low range transformation equation निमने परकार है अरे में यह तो आप पहले ही क्यों लिख रहे हो देखो लिखनी नहीं है यह अपन प्रूव करेंगे बाद में हाना चलो जी Let Low range transformation equation क्या लोगे भाई मानोगे वो ही X-Y-Z-T-D-S-E-Q-1 ठीक है X-E-Q-E-Q-L क्या करोगे X-P-L-T ठीक है Y-D-S-E-Q-L वो ही Y आएगा Z-D-S-E-Q-L वो ही Z आएगा T-D-S-E-Q-L क्या जाएगा X-T ठीक है जी हम अब यहाँ पर अपन क्या करेंगे देखो चार अनुन्य रास्या लेते हैं Alpha X Clear है Alpha X और Beta T और यह क्या कर दोगे Gamma X प्लश Del T क्या कर दिया भाई अच्छा जी Gamma G यहाँ पर है और Del यहाँ पर है उल्टा लिख दिया Del Gamma T ठीक है यह अपनी लोरेंज टार्श्फोर्मिशन एक्वेशन है यह अपने एक्वेशन यहाँ पर लिखी है इनको प्रूव करेंगे अपन की यह कैसे आए Alpha का मान निकालेंगे बीटा का निकालेंगे गामा का निकालेंगे और Del का निकालेंगे ठीक है यह अपनी होती है लोरेंज टार्श्फोर्मिशन है इक्वेशन इसको इक्वेशन देदो 8 इसको देदो 9 इसको देदो 10 इसको देदो 11 clear है जी यहाँ पर अब आपन देखते हैं S के सापिक्स S डेस का वेग clear है धान्स इमेजिन कर लेना या फिर सुन लेना या जो भी करना है कर लेना frame S के सापिक्स S डेस का वेग के सापिक्स बोल रहे हैं तो किसका S डेस का वेग क्या हो जाएगा प्लेस अक्ष दिशा में वी है लाइन लिख रहे हूँ S के सापिक्स S का वेग प्लेस अक्ष दिशा में वी है